Hello friends, welcome to our channel Kanika cooking class. तो आज हम लेकर आए हैं Bounty Chocolate की रेसिपी। तो सबसे पहले आपको मिल्क कंपाउंड को चॉप कर लेना है और इसे माइक्रोवेव कर लेना है थर्टी सेकेंड्स के लिए। थर्टी सेकेंड्स के बाद ये अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। जिस तरह से आपको दिखाया जा रहा है बिल्कुल इसी तरीके की कंसिस्टेंसी आ जाएगी। अब आपको मोल्ड लेना है, मोल्ड को क्लीन करना है और उसमें chocolate को पोर करना है। chocolate पोर होने के बाद अच्छे से उसको अंदर स्प्रेड कर लेना है मोल्ड के। जैसे ही वो स्प्रेड हो जाएगा उसके बाद आपको एक्सेस chocolate को रिमूव करना है, मोल्ड को क्लीन करना है। जिस तरह आपको दिखाया जा रहा है उसी तरीके से आपको क्लीन करना है और फ्रिज में मोल्ड को रख देना है chocolate को सेट होने के लिए। यहाँ पर हमने डेसिकेटेड कोकोनट के साथ कंडेंस्ड मिल्क को मिक्स किया है, जिससे ये अच्छे से बाइंड होकर डो बन जाए। डो बनने के बाद हम यहाँ पर इस तरीके से शेप देंगे और अब जो chocolate सेट हो गई है मोल्ड के अंदर, उसके अंदर हम इसे फिल कर देंगे। जो भी अगर आपका एक्सेस डो हो उसको आप रिमूव कर देंगे और इसे अच्छे से प्रेस करके इसमें सेट कर देंगे। उसके बाद आपको मेल्टेड chocolate ऊपर से पोर करना है। एक थिक लेयर होनी चाहिए उसके ऊपर और आप उसके बाद मोल्ड को टैप करोगे और फ्रिज में सेट करने के लिए रख दोगे। तो यहाँ पर आपकी Bounty Chocolate बिल्कुल प्रिपेयर हो गई है। आज इसको आप ट्रिम कर लोगे साथ में। तो आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो then like.